नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel history with Narendra में। दोस्तों, अगर आप assistant professor history या फिर यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, अलेक्जेंडर कनिंघम के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? तो पहला कथन दिया गया है, वह भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग के प्रथम डायरेक्टर जनरल थे। नेक्स्ट है, उन्हें भारतीय पुरातत्व का जनक माना जाता है। उन्हें नेक्स्ट है, उन्होंने लॉर्ड कर्जन के प्राचीन भारतीय धरोहरों के संरक्षण कार्य को आगे बढ़ाया। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें, उनके कार्यकाल में हड़प्पा की खुदाई हुई थी। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उन्होंने लॉर्ड कर्जन के प्राचीन भारतीय धरोहरों के संरक्षण का कार्य को आगे बढ़ाया। तो इनके विषय में सिर्फ सी कथन है वो गलत दिया गया, बाकी कथन सभी सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, बसाड़ के पह, बसाड़ की पहचान निम्नलिखित में से किसके साथ की जा सकती है? प्राचीन वैशाली, प्राचीन अंग, प्राचीन बुंदेलखंड, प्राचीन मालवा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्राचीन वैशाली। तो इस नगर का दूसरा नाम विशाला भी था। माना जाता है कि इसकी स्थापना इक्ष्वाकु वंश विशाल नामक राजा ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नलिखित में से किन मध्यपाषाणिक स्थलों से अच्छी खासी लंबाई वाले अस्थि पंजरों से युक्त शवाधान निकले हैं? तो आप यहाँ पर ऑप्शन पढ़ सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, महदा और सराय नहार से अच्छी खासी लंबाई वाले अस्थि पिंजरों से युक्त शवाधान निकले हैं। और यहाँ इसके साथ साथ यहाँ पंद्रह मानव कंकाल, आठ गर्तचूले प्राप्त हुए हैं। यहाँ की कब्रें आवास क्षेत्र के अंदर स्थित होती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, हड़प्पा स्थलियों में हड़प्पा स्थलों में से नगर योजना के अंतर्गत गढ़ी नगर का मध्य भाग एवं बाहरी भाग प्राप्त हुआ है। तो वो कौन सा स्थल है जिसे जो नगर है वो तीन भागों में बटा हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, केवल चार, धोलावीरा ही वो नगर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, किस स्थल किस क्षेत्र के उत्खनन से पता चलता है कि वहां नवपाषाणकालीन मानव जमीन में गड्ढे खोदकर रहता था? तो ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कश्मीर। इसका साक्ष्य बुर्जहोम से प्राप्त होता है। सभी जानते हैं कि प्रथम नव नवपाषाणकालीन स्थान की खोज सबसे पहले कश्मीर में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ पर भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा अर्धवृत्ताकार पूजा स्थल खोजा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सिरकप से। भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा अर्धवृत्ताकार पूजा स्थल सिरकप से खोजा गया। सिरकप पाकिस्तान के तक्षशिला में स्थित एक पुरातात्विक स्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से किन स्थलों पर मध्य pashankaal की पशुपालन के प्रमाण मिलते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो आदमगढ़, बागोर, लोटेश्वर और रतन सॉरी लोटेश्वर, इन तीनों से ही मध्य pashankaal में पशुपालन के प्रमाण मिलते हैं। तो मध्य प्रदेश के आदम आदमगढ़, राजस्थान के बागोर और गुजरात के पाटन जिले में स्थित लोटेश्वर ऐसे मध्य पाषाणिक पुरास्थल है जहां से पशुपालन के साक्ष्य मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ है यहाँ पर, आम्र संस्कृति का जो विकास है वो कहाँ पर हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सिंध में। आम्र संस्कृति पाकिस्तान के सिंध प्रांत से विकसित हुई। इसके अलावा सिंध प्रांत में मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, जूरी दोहदड़ो, कोटदीजी, अली मुराद आदि स्थल भी मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, सराय नाहर राय और महदहा संबंधित हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सराय नाहर राय और महदा गंगा घाटी की मध्य पाषाण संस्कृति से संबंधित हैं। इससे सराय नाहर राय प्रतापगढ़ जिले में स्थित है। इसकी खोज के सी ओझा ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, सूची वन और सूची दो से सुमिलित करना है। यहाँ पर दो सूची दी गई है, तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी क्या है? ए के साथ दो का मिलान करना है, बी का साथ तीन का मिलान करना है और सी के साथ चार का मिलान करना है और डी के साथ वन का मिलान करना है। तो पूरा pashankaal नदी तट अधिवास, मध्य pashankaal में शिलाश्रय अधिवास और नव pashankaal में गर्त अधिवास और ताम्र pashankaal में कच्चे एवं पक्के मकान। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से किस राज्य में हड़प्पाकालीन अवशेष प्राप्त नहीं हुए हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तमिलनाडु से नहीं, बाकी सभी से हड़प्पाकालीन अवशेष प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर, जैसा कि गौतम एवं बोधायन ने उल्लेख किया है कि वैदिकोत्तर काल में वार्षिक ब्याज दर थी, तो वैदिक वैदिकोत्तर काल में वार्षिक ब्याज दर क्या होती थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट ब्याज दर होती थी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित में से किस हड़प्पीय स्थल से ऊंट की अस्थियां मिली हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कालीबंगा से। कालीबंगा राजस्थान के गंगानगर जिले में स्थित है। इस स्थल की खोज उन्नीस सौ इक्यावन में अमलानंद घोष ने की थी और यहाँ से जुते हुए खेत, युगल समाधान, ऊंट की अस्थियां, अग्निकुंड तथा अंत्येष्टि संस्कार की तीनों विधियों, पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण एवं दाह संस्कार के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। यहाँ के मकान कच्ची ईंटों से बने होते थे। नगर टीलों से अलंकृत ईंटों के प्रयोग के प्रमाण मिलते हैं। यहाँ पर भूकंप के सबसे प्राचीनतम साक्ष्य भी पाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किस प्रकार के समाज में मातृ देवी की अवधारणा प्रचलित थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कृषि समाज में। तो मातृदेवी की अवधारणा वस्तुतः कृषि समाज में प्रचलित थी। इसके उदाहरण हड़प्पा संस्कृति में मिलते हैं। मातृदेवी को उर्वरता की देवी माना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, यहाँ पर भी आपको क्या करना है, मैच करना है सूची वन को सूची दो से। नदी नदी सिंधु नदी की का बाढ़, बाह्य आक्रमण, जलवायु परिवर्तन, भूतात्विक परिवर्तन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन जो यहाँ पर ए दिया हुआ है, ऑप्शन ए दिया है, ए के साथ चार, बी के साथ तीन, ए के साथ चार और बी के साथ तीन। तो इस तरह से आप इसका आंसर मिला सकते हो। सिंधु नदी की बाढ़, इसके बाद मार्शल एवं मैके, और बाह्य आक्रमण गॉर्डन चाइल्ड एवं मार्टिमर व्हील, जलवायु परिवर्तन परिवर्तन ऑरेल स्टाइन, जलवायु परिवर्तन हो जाएगा ऑरेल स्टाइन के साथ, और भूतात्विक परिवर्तन गॉर्डन चाइल्ड एवं मार्टिमर व्हीलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारत में प्रथम पुरा प्रस्तर युगीन औजार की खोज की किसने की थी? यहाँ पर बताना आपको, जिससे देश की प्राग ऐतिहासिक अध्ययन का रास्ता खुला और इसका श्रेय दिया जाता है किसको दिया जाता है? ऑप्शन इसमें हो जाएगा राइट सी, रॉबर्ट ब्रूस फुट को भारतीय प्राग ऐतिहासिक काल का जनक कहा जाता है। अठारह सौ तिरसठ में रॉबर्ट रॉबर्ट ब्रूस फुट ने सबसे पहले पूरा प्रस्तर युगीन प्रथम हैंडैक्स की खोज मद्रास के पलवरम से की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, प्राचीन भारत में लंबाई माप नापने की इकाई क्या थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यव। प्राचीन भारत में लंबाई नापने की इकाई को, सॉरी राइट आंसर ऑप्शन में ए है, रक्तिका, रक्तिका है, एक मिनट सॉरी, यहाँ पर सेवनटीन का यव हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित हड़प्पा स्थलों में से कौन दुर्गीकृत नहीं था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, चन्हूदड़ो, जो कि पाकिस्तान के सिंध प्रांत से मिला है। और यहाँ पर ये क्या था, एक आ, निर्माण केंद्र था, यहाँ पर जो मनके वगैरह हैं बनाए जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, प्रतिलोम विवाह से उत्पन्न संतान को कौन सा दर्जा प्राप्त था या दिया जाता था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, माता पिता के दर्जे से निम्न दर्जा। प्रतिलोम विवाह ऊंच जाति की महिला और निम्न जाति के पुरुष के बीच विवाह था, जबकि अनुलोम विवाह ऊंच जाति के पुरुष और निम्न जाति की महिला के बीच होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नांकित में से दायभाग का लेखक कौन था? तो दायभाग का लेखक ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर जीमूत वाहन। दायभाग जिम, जीमूत वाहन कृत एक प्राचीन हिंदू धर्म ग्रंथ है जिसके मत का प्रचार बंगाल में था। दायभाग का शाब्दिक अर्थ होता है पैतृक धन का विभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, उपनिषद दर्शन का प्रमुख संबंध है। तो उपनिषद दर्शन का प्रमुख संबंध किसे है? ऑप्शन डी राइट हो जाएगा यहाँ पर, ब्रह्म ज्ञान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty two. Question number twenty two है, महाजल प्लावन की कथा जिसमें देवी मत्स्य द्वारा मनु की रक्षा करने का विवरण है, किस ग्रंथ में उपलब्ध होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, शतपथ ब्राह्मण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से किसे सोमयज्ञ माना जाता है? तो अक्षी अग्निष्टोम, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य का कुप्याध्यक्ष कौन था? तो कौटिल्य का कुप्याध्यक्ष वन पदार्थों का प्रबंध करने वाला था, होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से कौन धर्म सूत्राकार नियोग प्रथा को अनुचित बताता है? तो इनमें से इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है option C Baudhayana. Option C हो जाएगा बोधायन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, ऋग्वेद में निम्नलिखित देवताओं में से किसके लिए वर्णन है कि उसका रथ बकरे खींचते थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Pushan. Next question है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में से किस प्राचीन स्मृतिकार ने उत्तराधिकार के संबंध में विधवाओं को पुत्र के बाद स्थान दिया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Yajnavalkya. Question number twenty eight, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, उद्दालक आरुणि और उनके पुत्र श्वेतकेतु के बीच ब्रह्मा एवं आत्मा की अभिन्नता के विषय में प्रसिद्ध वार्तालाप किसमें वर्णित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Chandogya Upanishad. Next question है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ऋग्वेद में निम्न में से किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का संकेत करता है? ऑप्शन सी राइट हो जाएगा यहाँ पर, सुवास्तु और गोमती। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, बौद्ध काल में उपसंपदा किसे कहते थे? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, संघ प्रवेश को बौद्ध काल में उपसंपदा कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, शिशुनाग मूलतः संबंधित था। शिशुनाग काशी से, शिशुनाग का संबंध काशी से था। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आपको सुमेलित करना है, आदिनाथ, मल्लिनाथ, महावीर और पार्श्वनाथ। तो यहाँ पर आदिनाथ का संबंध है सांड से और मल्लिनाथ का संबंध है कलश से, घड़ा, महावीर शेर और पार्श्वनाथ सर्प से। तो सभी के सभी यहाँ पर सुमेलित हैं एक प्रकार से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, इसमें है आपको सुमिलित, जो इसमें नहीं है वो देखना है आपको। पंचाल की राजधानी क्या थी? यहाँ पर पंचाल की राजधानी अहिछत्र आएगा, तो इसमें ऑप्शन एक ही सही हो जाएगा यहाँ पर, बाकी सभी यहाँ पर ये सुमेलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, इसमें हमें सुमेलित करना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महावीर के साथ आ जाएगा सिंह, मल्लीनाथ के साथ आ जाएगा जलकलश, ठीक है, और पार्श्वनाथ के साथ आ जाएगा सर्प, और शांतिनाथ के साथ आ जाएगा मृग। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, चतुर्थ चतुर्थ बौद्ध संगति की अध्यक्षता किसने की थी? तो ये चतुर्थ जो बौद्ध संगति है वो कनिष्क के काल में हुई थी और इसकी अध्यक्षता वसुमित्र ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिद्ध मातृका का अभिप्राय है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक प्रकार की भारतीय वर्णमाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, प्रारंभिक बौद्ध साहित्य में वर्धमान का उल्लेख किस नाम से हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, निगंठ नाटपुत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी बौद्ध रचना नहीं है? तो इनमें से राइट आंसर है option C, right sorry option जो डी है इसमें वो हो जाएगा यवन जातक, यवन जातक इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कुर्चक एक संप्रदाय है, तो कुर्चक जैन धर्म का एक संप्रदाय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, मेगस्थनीज का मूल ग्रंथ लुप्त हो गया और उसके विवरणों की जानकारी हमें कुछ परवर्ती यूनानी लेखकों द्वारा दिए गए उदाहरणों से मिलती है। तो वो कौन-कौन से विद्वान हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो जो सभी हैं इन सभी के, इन्होंने सभी ने मेगस्थनीज के उदाहरणों का प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41, निम्नलिखित में से कौन मौर्य काल का पुरातात्विक संदर्भ नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चित्रित धूसर मृदभांड। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इनमें से ऑप्शन जो सी है यहाँ पर, अशोक ने अपने धर्म की परिभाषा द्वितीय स्तंभ लेख में दी है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 43, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बाकी सभी यहाँ पर सुमेलित दिए गए हैं, सिर्फ फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर वो सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, अशोक के किस अभिलेख से अभिलेख में राजा के कर्तव्य संबंधी उसके पितृवत विचार का उल्लेख मिलता है? तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, प्रथम कलिंग अभिलेख।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, निम्नलिखित में से किसने आश्रित पत्नी एवं बच्चों की समुचित व्यवस्था किए बिना भिक्षु बनने वाले व्यक्ति के लिए दंड का विधान किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा option A Kautilya. Next question है क्वेश्चन नंबर 46, अशोक का कौन सा शिलालेख पाँच यवन राज्यों में धर्म प्रचारकों को भेजने का वर्णन करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तेरहवां अभिलेख। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर खजुराहो खजुराहो में नहीं है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए दशावतार मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी यात्री सुंग यून ने गांधार की यात्रा लगभग के मध्य की थी। तो यहाँ पर दो तारीख दी हुई है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लगभग 515 ईस्वी से 522 ईस्वी के बीच। क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है 49, चौथी शताब्दी ईस्वी पूर्व के ईस्वी सॉरी चौथी शताब्दी ईस्वी के मध्य का साम्राज्यिक शासक कौन था? तो राइट आंसर हो जाएगा option C Samudragupta. Next question है, महमूद गजनवी द्वारा गुजरात के सोमनाथ मंदिर के नष्ट किए जाने के उपरांत निम्नलिखित किस शासक ने उसका पुनरुद्धार किया था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कुमारपाल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, निम्नलिखित में से किन नरेशों ने वाजपेयी यज्ञ का संपादन किया था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एक और तीन, प्रवरसेन और शांतमूल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52, गुप्त अभिलेखों में सोने के सिक्कों के लिए प्रयुक्त दिनार शब्द निम्नलिखित में से किससे लिया गया है? तो इसका राइट राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चार तीन एक दो चार, यहाँ पर एक नंबर पे परांतक आ जाएगा, फिर उसके बाद आएगा राजेंद्र चोल, सॉरी यहाँ पर गलत दिया गया ये, यहाँ पर तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन, ये गलत है यहाँ पर, इसमें आंसर की में गलत दिया हुआ है, ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन दो यहाँ पर पहले आदित्य फिर परांतक आना चाहिए, फिर राजेंद्र प्रथम और फिर राजेंद्र चोल। एक मिनट हम ऊपर फिफ्टी क्वेश्चन नंबर 52 दोबारा देखते हैं। 51 क्वेश्चन नंबर 51 था, निम्नलिखित में से किन नरेशों ने वाजपेयी यज्ञ का संपादन किया था? तो इसमें प्रवरसेन और इन दोनों ने किया था, प्रवरसेन और शांतमूल ने। क्वेश्चन नंबर 52, गुप्त अभिलेखों में सोने के सिक्कों के लिए प्रयुक्त दिनार शब्द निम्नलिखित में से किससे निकला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लेटिन से, लेटिन भाषा का शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हमने कर लिया है 54।
किसने कहा कि चोल कलाकारों ने दैत्यों के समान कल्पना की और जौहरियों के समान उसे पूरा किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फर्ग्यूसन ने कहा था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। तो इसमें हमें दो सूची इनको आपस में मिलाना है। तो W H Morlando agrarian system of Muslim India, इसका राइट आंसर हो जाएगा यही इस वक्त Irfan Habib, sorry W H Morlando ने ए के साथ दो हो जाएगा और बी के साथ हो जाएगा एक और आर पी त्रिपाठी के साथ हो जाएगा राइज ये, और इसके साथ हो जाएगा नीलकंठ शास्त्री का a history of South India from prehistoric. Next question है क्वेश्चन नंबर 56। अभी कथन और कारण दिया गया है यहाँ पर, तो कथन दिया गया है, अभी कथन है गर्व, अहंकार, सहानुभूति, विद्वेप, व्यक्तिगत प्रतिद्वंदता, राजनीतिक मतभेद, सामाजिक विभेद, धार्मिक विवाद या देशभक्तिपूर्ण भावना किन्हीं व्यक्ति को मूल अभिलेखों को विकृत बनाने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। और आगे तर्क दिया गया है, तर्क जो है विद्वता और राजनीतिक वक्तव्यों के बीच एक दूसरा क्षेत्र बना रहता है जो संभवतः अन्यों की तुलना में इतिहासकारों को अधिक प्रभावित करता है, क्योंकि उनका चिरकालिक रूप से राजनीतिज्ञों के वैध दावों के लिए उपयोग किया जा किया जाता रहा है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है इसका। ए और आर दोनों सही है और लेकिन ए, ए की सही व्याख्या आर नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, काल एवं भूगोल इतिहास के नेत्र हैं। तो ये शब्द किसने कहे थे? जॉनसन के शब्द हैं। काल एवं भूगोल इतिहास के नेत्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोधार्थी को शोध प्रबंध की ग्रंथ सूची में नामांकित में से कौन सी सूचना देने की आवश्यकता नहीं है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, प्रकाशन का वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59, पिछले 60 वर्षों से भारतीय इतिहास लेखन मुख्यतः किस से संबंधित नहीं था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, राज दरबार से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्योंकि भारत आजाद हो गया अब तो राज राजवंश है वो राज खत्म हो गए हैं। इसमें कौन सा जोड़ा जोड़ा है वो सुमिलित नहीं है, हमें सुमिलित नहीं देखना है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बाकी सभी के सभी यहाँ पर सुमिलित दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर है 61, निम्नलिखित में से एथलज स्कूल एनल्स होना चाहिए, एनल्स स्कूल ऑफ हिस्टोग्राफी की अपूर्ण रचना है, तो इसका राइट, राइट आंसर हो जाएगा option D the historians craft. बाकी के सभी के सभी ये पूर्ण रचनाएं हैं, कंप्लीटेड है, ये अनकम्प्लीट है, अपूर्ण रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62 को यहाँ पर सु-, अ, दोनों सूचियों को मिलाना है, तो <coughs> तोल कापियर के साथ आ जाएगा तो तोलकापियम, अ, मरी मेखलई सी के साथ आ जाएगा 1, और इसके बाद आ जाएगा इलांगो अडिगल शिल्पाधिकारम और स-, संतान के जीवक चिंतामणि शीतले सतनार यहाँ पर होना चाहिए, संतान गलती है शीतले सतनार। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63, 510 ईस्वी का सती संबंधी प्रथम अभिलेख साक्ष्य प्राप्त हुआ है, तो ये मध्य प्रदेश के एंड से मिला है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अरबों द्वारा सिंध विजय का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चचनामा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, निम्नलिखित में से इतिहास की वस्तुनिष्ठता की कौन सी समस्या नहीं है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, कोई तो कोई इनमें से कोई भी समस्या नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पतंजलि किस स्थान के रहने वाले थे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो पतंजलि जो पतंजलि थे वो गोनर्द के रहने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजा अमोघवर्ष संबंधित थे, तो राष्ट्रकूट वंश से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है शक, अ, कार्दमक शासकों में सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक था, तो रुद्र दमन सबसे प्रसिद्ध शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, निम्नलिखित में से कौन सा का कारण छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में नगरों के खेती के लिए उत्तरदायी नहीं था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सिंधु में बाढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस विदेशी लेखक ने शुंग वंश के विवरण दिए हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तारानाथ। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक भी दे दीजिए। Thank you.